हेलो दोस्तों, welcome to free education by Pkmehta, आपका फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्गमूल वाले प्रश्नों को कैसे हल करते हैं। यानी कि जैसा मैंने प्रश्न लिया हुआ है, सेवन माइनस का टू अंडर रूट ट्वेल्व है का होल रूट है, इसका मान क्या होगा। क्लियर है? याद रहे यहाँ पे मतलब इस टाइप का प्रश्न मिले और यहाँ पे आपका अंडर रूट में कुछ भी हो, यहाँ पे कुछ भी हो, लेकिन यहाँ पे आपका केवल और केवल दो होना चाहिए। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे दो है तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे। क्लियर है? चलिए यहाँ पे क्या है, सेवन का माइनस है और यहाँ पे टू है। तो सबसे पहले आपको ये जो ट्वेल्व है, ट्वेल्व को आपको ऐसे दो फैक्टर में तोड़ने हैं, ट्वेल्व को आपको ऐसे दो फैक्टर में ब्रेक करने हैं। तो बारह को आपको ऐसे दो संख्या में तोड़ने हैं जिसको गुना करने के बाद बारह हो और आपस में जोड़ने के बाद क्या हो, सात हो जाए। तो आपके जहन में ऐसे दो संख्या आते होंगे, कौन कौन, फोर और थ्री। अगर आप फोर गुना में थ्री मल्टीप्लाई करें तो आपका होता है कितना, आपका बारह। ठीक है, और वहीं अगर आप फोर प्लस में थ्री करते हैं तो होता है कितना आपका, सेवन। क्लियर है? यानी कि हम बात कर रहे हैं कि बारह को ऐसे दो संख्या में तोड़ने हैं जो कि रूट के अंदर है। ठीक है, जिसको गुना करने के बाद बारह होने चाहिए और जोड़ने के बाद सात होने चाहिए। तो मैंने इसे दो संख्या लिया, फोर और थ्री। अब का आंसर होने वाला है। चलिए इतना करने के बाद तो बस आपको ध्यान क्या देना है, जो संख्या बड़ी है उसको आप पहले करेंगे, क्या है, फोर, और सिंपली आप इसके अंदर रूट चढ़ा देंगे इसके ऊपर। ठीक है, और यहाँ पे साइन क्या चीज़ क्या है, माइनस का, तो आप यहाँ पे करेंगे माइनस और छोटी संख्या को लिख देंगे यानी कि थ्री। याद रहे पहले बड़ी फिर छोटी, यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए एक और प्रश्न देखते हैं हम लोग। तो हमारा अगला प्रश्न है eight minus two under root fifteen का होल रूट है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो मैंने आपको बताया कि जो भी संख्या रूट के अंदर होगी, यहाँ पे क्या है रूट के अंदर आपका पंद्रह है, तो पंद्रह को ऐसे दो संख्या में तोड़ने हैं जिसको गुना करने के बाद पंद्रह होने चाहिए और जोड़ने के बाद आठ होने चाहिए। तो ऐसी दो संख्या आता है आपका कौन, पाँच और तीन, जिसे हम लोग गुना करेंगे तो पाँच तीन कितना होगा आपका, पंद्रह हो जाएगा। और वहीं अगर पाँच प्लस तीन को ऐड करेंगे तो आपका एट हो जाएगा। क्लियर है? तो आपका आंसर क्या होगा, मैंने बोला सबसे पहले जो बड़ी संख्या होगी उसको लिखेंगे रूट के अंदर, यानी कि रूट अंडर फाइव। साइन देखेंगे क्या चीज़ क्या है, माइनस का, तो माइनस करेंगे। उसके बाद रूट अंडर छोटी संख्या का यानी कि थ्री को लिखेंगे। तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, रूट अंडर फाइव माइनस का रूट अंडर थ्री, यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग।
तो हमारा ये जो प्रश्न है ये है टाइप नंबर दूसरा। पहला क्या था, टाइप नंबर वन में यहाँ पे आपका माइनस का साइन था, यहाँ पे क्या आपका प्लस का साइन है। तो कैसे करेंगे, ध्यान देंगे। तो इस प्रश्न को सॉल्व करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए, यहाँ पे क्या आपका रूट अंडर 72 है, तो सेम ट्रिक यहाँ भी लगाएंगे हम लोग। ऐसे दो संख्या में 72 को ब्रेक करेंगे, जिसको गुना करने के बाद कितना हो, बहत्तर पुर्जा यानी 72, और जोड़ने के बाद यहाँ पे क्या आपका 17 है, तो जोड़ने के बाद कितना होना चाहिए, 17। तो ऐसे दो संख्याएं कौन कौन, 9 और 8। जब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 9 इंटू एट होता है आपका 72, और वहीं आप अगर दोनों को ऐड करेंगे तो आपका हो जाएगा कितना, 17। क्लियर है? तो आपका आंसर क्या होगा, तो मैंने बोला कि जो सबसे बड़ी संख्या उसको पहले लिखेंगे, यानी कि रूट अंडर 9 बड़ी संख्या हमारी। उसके बाद जो छोटी संख्या है उसको बाद में लिखेंगे, यानी कि रूट अंडर 8। लेकिन यहाँ पे साइन आपका प्लस का है तो यहाँ पे करना होगा आपको प्लस। बस यही क्या आपका आंसर हो जाएगा। बस करना कुछ नहीं है, अगर प्लस का साइन तो प्लस करेंगे, माइनस का साइन आएगा तो माइनस करेंगे, बस आपका ये आंसर हो जाएगा। क्लियर है? ये था हम लोग का टाइप नंबर दूसरा प्रश्न। चलिए, तो जो हमारा अगला प्रश्न है ये है, ध्यान रहे ये जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहले वाले प्रश्न में क्या था, इसके ऊपर में आपका रूट अंडर लगा हुआ था और यहाँ पे आपका 2 था, लेकिन ना यहाँ पे 2 है और ना ही यहाँ पे रूट अंडर लगा हुआ है, यानी कि रूट अंडर का मतलब ही होता है वर्गमूल। तो साफ साफ कह रहा है यहाँ पे कि 12 प्लस छः इंटू रूट अंडर थ्री का वर्गमूल क्या होगा, यानी कि आपसे इसका रूट पूछ रहा है। क्लियर है? तो सबसे पहले इसको कम लोग ऐसे समझेंगे, 12 प्लस का छः अंडर रूट थ्री है, वर्गमूल है, यानी कि इसका कुछ इस प्रकार साइन होगा, यानी कि पूछ रहा आपसे इसका आंसर क्या होगा। तो इससे पहले हम लोग जो प्रश्न पढ़े हैं वहाँ पे आपके यहाँ पे 2 था, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे 2 करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे 6 है तो 6 को ऐसे दो संख्या में तोड़ने हैं, फैक्टर करने हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपका 2 आ जाए, यानी कि 2 के फॉर्म में। तो यहाँ पे आपका होगा क्या, 2 गुने में 3, 6 को 2 गुने में 3 लिख सकते हैं हम लोग, यानी कि 2 3 6। इतना करने के बाद एक बड़ा सा रूट डालेंगे हम लोग, क्योंकि वर्गमूल पूछ रहा है, 12 है, 12 करेंगे प्लस, क्लियर है, 2 को कर देंगे बाहर, अंडर रूट क्या है, 3 है, तो 3 लिखेंगे, और ये जो 3 बच गया इसको करेंगे अंदर, ये 3 को अंदर करेंगे, तो अंदर करेंगे तो कैसे लिखेंगे, तो आप लोगों को पता होना चाहिए एक छोटा सा कि under root three into under root three, इसका जो मान होता है आपका केवल और केवल 3 होता है।
एक भाषा में और समझे हम लोग कि थ्री का स्क्वायर की बात करेंगे, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर तो आप बोलते हैं थ्री होता है, होता है ना, यानी कि स्क्वायर हटेगा तो रूट चढ़ेगा, इसका मतलब यही होता है, स्क्वायर हटेगा तो रूट, यानी कि यहाँ पे दो अंडर रूट थ्री है, हम एक रूट थ्री यहाँ पे लेते हैं तो इसके स्क्वायर के बदले रूट अंडर थ्री, यानी कि कह सकते हैं हम लोग कि एक स्क्वायर के बदले दो बार अंडर रूट होगा, अंडर रूट के अंदर दो संख्या होगी। यहाँ की दो तो मैंने यहाँ पे लिख लिया, जो थ्री है इसको अगर हम रूट के अंदर करेंगे तो इसको दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमको, ठीक है, दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अंडर के रूट के अंदर। चलिए समझ में नहीं आया, एक बार और देखते हैं। मैंने दो बार लिखा, यानी कि under root three into under root three, under root three into under root three, इसका आंसर क्या होगा, तीन ही तो होगा। और यहाँ पे क्या था आपका, थ्री था, तो मैंने थ्री को रूट के अंदर लिखा, दो बार मल्टीप्लाई किया, कुछ मैंने नहीं किया। इतना करने के बाद इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, तो क्या होगा, बड़ा वाला अंडर रूट होगा बारह प्लस का दो, यहाँ पे क्या होगा, तीन गुने में तीन गुने में तीन, यानी तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, यानी कि अंडर रूट क्या होगा आपका, सत्ताईस हो जाएगा। देखिएगा पहले, पहले वाला फॉर्म को हम लोग का जो था इसी प्रकार था। चलिए इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। तो ट्रिक क्या था, सत्ताईस को ऐसे दो संख्या में ब्रेक करना, आपको फैक्टर निकालने हैं जिसको आपस में गुना करने के बाद सत्ताईस हो जाए और जोड़ने के बाद कितना हो जाए, बारह। तो ऐसे आपके जहन में दो संख्या आती हुई, कौन कौन, नौ और तीन। नौ गुने में तीन कितना होता है आपका, सत्ताईस। वहीं अगर बात करें nine plus three equal to बोलेंगे आप ट्वेल्व, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर निकल गया आपका, बड़े वाली संख्या को पहले रखेंगे root under nine plus root under three. आप चाहें तो इसको आप आंसर बोल सकते हैं, लेकिन ये आपका सही आंसर नहीं है। क्यों नहीं है, यहाँ पे रूट अंडर आपका नाइन है, हम जानते हैं कि रूट अंडर नाइन का वैल्यू कितना होता है आपका थ्री, उसके बाद प्लस में कितना आपका रूट अंडर थ्री, तो आपका आंसर जो होगा three plus root under three, ये क्या होगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करते हैं आप लोग यहाँ में कोई दिक्कत नहीं हुआ। चलिए एक और प्रश्न देखते हैं हम लोग। तो जो हमारा लास्ट प्रश्न है वो है seven minus two under root six का रूट अंडर क्या होगा।
तो सबसे पहले सिक्स को ऐसे दो संख्या में ब्रेक करने हैं, तोड़ने हैं आपको, जिसको गुना करने के बाद सिक्स हो जाए और जोड़ने के बाद सेवन हो जाए। तो ऐसे दो संख्या में सिक्स और वन आएंगे आपका। सिक्स इंटू वन करेंगे तब का हो जाएगा सिक्स, और सिक्स प्लस में वन करेंगे तब का हो जाएगा कितना, सेवन। आंसर आपके सामने है। बड़े वाले को पहले रूट अंडर सेवन, माइनस का साइन है तो माइनस करेंगे और रूट अंडर वन। इस प्रश्न का फाइनल आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करें। और हाँ, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये आपका फाइनल आंसर नहीं है, चलिए मैं आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर होगा root under seven minus one. यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि रूट अंडर वन का वैल्यू वन ही होता है। क्लियर है? और हाँ, वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अब अगले वीडियो में।